जय श्री राम मित्रों, dictation स्टार्ट। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 302 और मध्य प्रदेश पुलिस अधिनियम की धारा 135 के अधीन अभियुक्त के विरुद्ध विद्वान अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कॉमा भोपाल के समक्ष आरोप पत्र फाइल किया गया विराम। चूँकि यह मामला सेशन न्यायालय द्वारा विचारणीय था कॉमा इसलिए विद्वान मजिस्ट्रेट ने इसे सेशन न्यायालय को सुपुर्द कर दिया विराम। अभियुक्त के विरुद्ध आरोप ब्रैकेट में प्रदर्श पाँच विरचित किया गया और उसका कथन ब्रैकेट प्रदर्श छः अभिलिखित किया गया विराम। अभियुक्त ने उस पर लगाए गए आरोपों से इनकार किया और विचारण किए जाने की मांग की विराम। अभियोजन पक्ष ने अपने पक्ष कथन के समर्थन में कुल मिलाकर चौदह साक्षियों की परीक्षा कराई और विस्तृत दस्तावेजी साक्ष्य प्रस्तुत किया विराम।
दंड प्रक्रिया संहिता कॉमा उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा तीन सौ तेरह के अधीन अभियुक्त का कथन अभिलिखित किया गया। विराम। विचारण न्यायालय ने मौखिक और दस्तावेजी साक्ष्य का परिशीलन करने के पश्चात यह निष्कर्ष निष्कर्ष निकाला कि अभियुक्त के विरुद्ध आरोप युक्तियुक्त संदेह से परे साबित हो गया है। विराम। अतः सेशन न्यायालय ने अभियुक्त को दोष सिद्ध करते हुए आक्षेपित निर्णय सुनाया और उसे आजीवन कारावास से दंडादिष्ट किया। विराम। अभियुक्त अपीलार्थी द्वारा अपनी दोष सिद्धि और दंडादेश के विरुद्ध उच्च न्यायालय ने अपील फाइल की। विराम। पैरा चेंज। यह ध्यान में रखने योग्य है कि अभिलिखित साक्षी चार और अभिलिखित साक्षी पाँच और अभिलिखित साक्षी आठ केवल मृतक के ही नातेदार नहीं हैं, अपितु उनका संबंध अभियुक्त से भी है। विराम। अभियुक्त अभिलिखित साक्षी चार का देवर है, क्योंकि वह उसके पति का छोटा भाई है और अभिलिखित साक्षी पाँच और अभिलिखित साक्षी आठ का चाचा है। विराम। वे नैसर्गिक साक्षी हैं क्योंकि वे घर पर मौजूद थे और उन्होंने अभियुक्त के प्रथम बार घर आने से लेकर मृतक के साथ अंतिम बार घर से रवाना होने तक संपूर्ण घटनाक्रम का उल्लेख किया है। विराम। यदि उनके साक्ष्य या मूल्यांकन कड़ी सावधानी और सतर्कता के साथ किए जाने के सिद्धांत को लागू करते हुए करें, कॉमा तब भी हमारा यह निष्कर्ष है कि इन अभियोजन साक्षियों के परिसाक्ष्य सच्चाई से आच्छादित हैं। विराम। इन साक्षियों के वृत्तांत की पुष्टि अन्य बातों से होती है। विराम। इन साक्षियों को इस दृष्टि से हितबद्ध साक्षी नहीं कहा जा सकता है कि उनके मन में अभियुक्तों के प्रति शत्रुता का भाव था, जो कि इन साक्षियों का निकट नातेदार है। विराम। इन साक्षियों ने घटनाक्रम के संबंध में वही अभिसाक्ष्य दिया है जो उनकी मौजूदगी में घटित हुआ था और उनके वृत्तांत में इस प्रकृति का कोई भी विरोधाभास नहीं है जिसके आधार पर उसे संदिग्ध कहा जा सके। विराम। छोटे मोटे विरोधाभास जैसे अभिलिखित साक्षी चार का यह कहना भूल जाना कि वह पानी लेने गई थी कॉमा महत्वपूर्ण नहीं है। स्टॉप। धन्यवाद।